नमस्कार, जय हिंद। पीएस एकेडमी से मैं हूं PRADEEP, आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। तो दोस्तों, अपने लास्ट वीडियो में हमने एक लार्ज सेक्शन कंप्लीट कर लिया था, ठीक है, यहाँ तक कॉप ट्वेंटी थ्री तक। आज उसके आगे बात करते हैं अंतर्राष्ट्रीय निर्वाचन के बारे में। आ, मैं शुरू करूँ इससे पहले मैं आपसे बताना चाहूँगा आपको कि आप मेरा चैनल आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है और अगर आपको वीडियो पसंद आ रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को आप लाइक भी कर सकते हैं, डिसलाइक भी कर सकते हैं, ताकि मैं अपनी कमियों को दूर कर सकूँ, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। आज आ, पाकिस्तान में नेशनल असेंबली का चुनाव हुआ 2018 में, काफ़ी चर्चा में रहा, आपने देखा भी होगा इसको, ठीक है। और अब तो आ, इमरान खान ने वहाँ पर शपथ भी ले लिया है, ठीक, प्रधानमंत्री के रूप में। तो चलिए देख लेते हैं क्या-क्या खास बात है इसमें। यहाँ पर संसद के लोअर हाउस के लिए नेशनल असेंबली का चुनाव हुआ। लोअर हाउस से ही जो बहुमत मिलता है उसी को प्रधानमंत्री बनाया जाता है। ये भारत में भी है, पाकिस्तान में भी यही चीज़ें होती हैं। याद क्या-क्या चीज़ें रखनी है यहाँ पर देख लीजिए। कितनी सीटें हैं टोटल वहाँ पर। वहाँ पर टोटल 342 सीटें हैं, जिसमें से 272 के लिए प्रत्यक्ष रूप से निर्वाचन होता है और जिसमें से 70 सीटें जो है वो महिलाओं के लिए और धार्मिक अल्पसंख्यकों के लिए आरक्षित है, ठीक है। ये याद नहीं रखना है, बस एक नज़र देख लीजिए कि 342 सीटें वहाँ पर हैं, जिसमें से 272 क्या है डायरेक्टली इलेक्टेड होते हैं वहाँ पर, और जबकि जो 70 सीटें हैं वो महिलाओं के लिए और वहाँ पर धार्मिक रूप से जो अल्पसंख्यक हैं उनके लिए आरक्षित हैं, ठीक। लेकिन और यहाँ देखना है कि बहुमत कितने का हो जाएगा फिर एक सौ सैंतीस का। लेकिन जब रिजल्ट आपने देखा होगा तो किसी भी पार्टी को बहुमत नहीं मिला था। सबसे बड़ी पार्टी के रूप में कौन उभरी थी? पीटीआई, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, ये इमरान खान की पार्टी जो है, ठीक है, यही सबसे बड़ी पार्टी के रूप में उभरी है। कितनी सीटें जीती इसने? 116 सीटें, ठीक। और ये पाकिस्तान के पूर्व क्रिकेटर रह चुके हैं, क्रिकेट कप्तान भी रहे हैं ये, ठीक है। तो चलिए आगे देखते हैं। अब 116 सीटें ही इनको मिली है और बहुमत के लिए चाहिए था एक सौ सैंतीस सीटें, तो कहने का मतलब वहाँ पर एक गठबंधन सरकार या त्रिशंकु सरकार कह लीजिए, उसका गठन वहाँ पर हुआ है, ठीक है। यहाँ पर देख लीजिए कि पाकिस्तान की जो पूर्व प्रधानमंत्री थे नवाज शरीफ, उनकी पार्टी का क्या नाम है? पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज, ठीक है, P M L N, Pakistan Muslim League Nawaz. और जो पूर्व राष्ट्रपति आसिफ अली जरदारी थे उनकी भी एक पार्टी है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, पीपीपी, ठीक है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी। इन लोगों को भी बहुत कम सीटें मिली, नवाज शरीफ को तो चौंसठ सीटें ही मिली, जबकि ट्रिपल पी को तिरालीस सीटें इसने जीती है, ठीक। अब मैं आपको बताना चाहूँगा कि जैसे भारत में डिमांड चल रही है कि भारत में लोकसभा और जो विधानसभाएं हैं उनका इलेक्शन एक साथ करवाया जाए, लेकिन पाकिस्तान में ऐसा होता आ रहा है, ठीक है। हमारे यहाँ भी हुआ, 1967 तक हुआ ऐसा, लेकिन उसके बाद ये क्रम टूट गया क्योंकि गठबंधन सरकारें बनी, किसी राज्य में बहुमत नहीं मिला, ठीक। ये सब इशू थे जिस वजह से ये क्रम टूट गया। लेकिन पाकिस्तान में देखिए, पाकिस्तान में एक साथ ही यहाँ पर चुनाव हुआ है, ठीक है। लोकसभा जो वहाँ का निम्न सदन है और राज्य जो चार प्रांत हैं वहाँ के, वहाँ पर भी उनका इलेक्शन एक साथ में ही हुआ है। देखिए चार प्रांत कौन-कौन से हैं? पंजाब, सिंध, बलूचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा। यहाँ की जो प्रांतीय असेंबली है, इनका भी चुनाव एक साथ में ही आयोजित किया गया है, ठीक है। और यहाँ पर जानना ज़रूरी है कि सिंध से एक निर्दलीय हिंदू महिला ने अप्लाई किया था, ठीक है, कैंडिडेट थी, उनका नाम था सुनीता परमार। सवाल यहाँ से ये आने का चांस ज़्यादा है कि सिंध प्रांत से वो कौन सी महिला थी, क्या नाम था उसका, ठीक है, तो वो नाम है सुनीता परमार, जो कि किसी भी दल से संबंध नहीं थी, वो निर्दलीय चुनाव लड़ रही थी, ठीक है। अब चलते हैं यहाँ देखिए, यहाँ पर एक ख़ास बात बहुत इंपॉर्टेंट है, वो क्या है कि देखिए 16 साल पहले पाकिस्तान में जो गैर मुस्लिम हैं उनको सामान्य सीट पर मतदान कर मतदान करने और चुनाव लड़ने का अधिकार दिया गया था, ठीक है, 16 साल पहले ऐसा हुआ था। और इसके बाद ये पहली बार ऐसा हुआ है पाकिस्तान में कि कोई हिंदू ने चुनाव जीता था सेंट्रल असेंबली के लिए, ठीक है, सेंट्रल लेजिस्लेटिव असेंबली के लिए, मतलब केंद्रीय विधायिका के लिए पहली बार ऐसा हुआ है कि किसी हिंदू ने 16 साल बाद ये चुनाव जीता है। और उनका क्या नाम है? महेश कुमार मलानी। आपको ये दो नाम याद रखने हैं, महेश कुमार मलानी और एक अभी मैंने नाम बताया सुनीता परमार का, जो सिंध प्रांत के इलेक्शन में निर्दलीय उम्मीदवार के रूप में खड़ी हुई थी, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। मिस्र में राष्ट्रपति चुनाव हुआ और ये अभी मिस्र का तो सवाल आया हुआ था तिरसठवीं BPSC में, जो अभी एग्ज़ाम हुआ है हाल ही में, तो वहाँ पर इससे सवाल पूछे गए हैं, ठीक है। यहाँ पर मार्च में चुनाव हुए थे और यहाँ पर देख देखिए कौन प्रेसिडेंट के रूप में चुने गए। ये एक स्वतंत्र उम्मीदवार के रूप में वर्तमान राष्ट्रपति अब्दुल फतेह अल सीसी, ठीक है, इससे पहले भी ये थे राष्ट्रपति अब्दुल फतेह अल सीसी और एक विपक्ष के पार्टी अल गद पार्टी के उम्मीदवार मूसा मुस्तफ़ा मूसा। नाम नहीं याद रखना है आपको, सिर्फ प्रेसिडेंट का नाम याद रखा है जिन्होंने चुनाव जीता है। तो इन दोनों ने भाग लिया, ठीक है। और एक पार्टी वहाँ की थी जिसने इसका बहिष्कार कर दिया था, नागरिक लोकतांत्रिक आंदोलनकारियों ने इसका बहिष्कार कर रखा था। लेकिन क्या ध्यान देना यहाँ पर कि फ़तेह अल सीसी ने इन्होंने एक तरफा जीत हासिल कर ली वहाँ पर, ठीक है। जो कुल मत वहाँ पर पड़े हैं उसका 97.08 परसेंट इन्हीं इन्हीं को प्राप्त हुआ, जबकि जो विपक्षी थे मूसा, उनको केवल 2.92 परसेंट ही मत प्राप्त हुए हैं, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं, देखते हैं। अब आपको लोकेशन याद रखनी है। मिस्र की लोकेशन आपको पता है भूमध्य सागर के तट पर, ठीक है, और राजधानी कैरो ये भी पता है। अब आगे चलते हैं नेपाल में संसदीय चुनाव। नेपाल में चुनाव हुए, ठीक है, यहाँ पर 26 नवंबर 7 और 10 7 दिसंबर के बीच में 2017 में चुनाव हुआ। यहाँ पर फिर से कम्युनिस्ट का आ, मतलब कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ नेपाल जीत गई वहाँ पर, और फिर से किसको बनाया गया प्रधानमंत्री? के पी शर्मा ओली को, ठीक है। ये एक तरीके से कह लीजिए कि एंटी इंडिया हैं, ठीक है, क्योंकि कम्युनिस्ट हैं तो लेकिन फिर भी इन्होंने काफ़ी प्रयास किया और मोदी जी ने प्रयास किया कि नेपाल से हमारे संबंध सुधरें, क्योंकि नेपाल जब भी कम्युनिस्ट सरकार वहाँ पर आती है तो वो चाइना के पक्ष में चली जाती है, ठीक है। तो और कई सारा एकाधिकार था इंडिया का नेपाल पर, किस मामले में बहुत सारी चीज़ें हैं जो इंडिया से ही एक्सपोर्ट की जाती थी नेपाल को, लेकिन अब नेपाल क्या कर रहा है, उन्हीं चीज़ों को चाइना से एक्सपोर्ट करने की कोशिश, इम्पोर्ट करने की कोशिश कर रहा है, ठीक है। तो कहीं ना कहीं इंडिया के मोनोपोली को वो कंट्रोल कर रहा है, ठीक है, ख़त्म करने की कोशिश कर रहा है जो डिपेंडेंसी है इंडिया पर। और ये मधेसी इशू को लेकर भी काफ़ी नेपाल और इंडिया के संबंध चर्चा में रहे हैं, तब आपने इन चीज़ों को देखा होगा, ठीक है। तो अब कौन बना वहाँ पर प्रधानमंत्री? के पी शर्मा ओली, ठीक। चलिए आगे चलते हैं। तुर्की में आम चुनाव हुए। तुर्की में यहाँ पर देख लीजिए 600 सीट वाली ग्रैंड नेशनल असेंबली के लिए चुनाव हुआ राष्ट्रपति पद के साथ ही वहाँ पर दो चुनाव एक साथ हुए हैं। और राष्ट्रपति किसको चुना गया? जो पहले थे राष्ट्रपति रेसेप तैयब एर्दोगन, ठीक है। रेसेप तैयब एर्दोगन नाम याद रखना है, बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, क्योंकि तुर्की हमेशा चर्चा में बना रहता है। तो राष्ट्रपति जो पहले राष्ट्रपति थे वही अभी भी चुने गए हैं, रेसेप तैयब एर्दोगन। लगभग इनको बावन दशमलव फाइव नाइन परसेंट मत मिला है, ठीक है। चलिए देखिए यहाँ पर एर्दोगन पे क्या आरोप लगते रहे हैं हमेशा, ये आपातकाल लगाना, आपातकाल जैसे हालत उत्पन्न करना, मीडिया पर अंकुश लगाना, चुनावी हिंसा, नामांकन में अनियमितता, भाषण लीक, ऐसे मामले इन पर हमेशा से ये आरोप लगाए जाते रहे हैं, ठीक है। इटली में देख चलते हैं, इटली कहाँ पर है? यूरोप में आपको मिलेगा, भूमध्य सागर के नॉर्थ में, ठीक है। वहीं पर इटली, इटली की राजधानी रोम पता है, और वहाँ पर अठारहवां आम चुनाव संपन्न हुआ, ठीक। तो और वहाँ पर 630 सदस्यों वाली चैम्बर ऑफ डिप्यूटीज़ और 315 सदस्य वाली सीनेट ऑफ रिपब्लिक के लिए मतदान किया गया, ठीक। तो वहाँ पर देखिए दिक्कत ये हुई कि वहाँ पर भी किसी भी पार्टी को बहुमत नहीं मिल पाया, ठीक है, किसी भी दल को बहुमत नहीं मिला, तो वहाँ भी गठबंधन सरकार बनी और किसे प्रधानमंत्री बनाया गया? ग्यूसेपे कांटे, ठीक है, ग्यूसेपे कांटे को इटली के प्रधानमंत्री के रूप में चुना गया। और इसकी चर्चा हम पहले भी कर चुके हैं, जब 2017 में तत्कालीन प्रधानमंत्री भारत की यात्रा पर आए थे, तभी मैंने इसको अपडेट कर दिया था कि अब वो वहाँ के मतलब इटली के प्रधानमंत्री नहीं हैं और ग्यूसेपे कांटे अब वहाँ के प्रधानमंत्री हैं, ठीक है। दोस्तों इससे आगे बढ़ें, मैं पहले आपको थोड़ा सा पाकिस्तान के बारे में कुछ बता दूं, ठीक है। देखिए पहले पाकिस्तान का पूरा नाम देखिए क्या है, इस्लामिक रिपब्लिक ऑफ पाकिस्तान, क्योंकि आपको पता है कि जो भारत का विभाजन हुआ वो कहा गया कि ये धार्मिक आधार पर विभाजन है, लेकिन वास्तविकता कहीं इससे अलग थी, ठीक है। तो पाकिस्तान ने अपने आप को कहा कि हम इस्लामिक राष्ट्र हैं, तो उसका नाम रखा इस्लामिक रिपब्लिक ऑफ पाकिस्तान, ठीक।
आगे देखिए तो यहाँ पर आप देख सकते हो वहाँ की विधायिका का क्या नाम है, मजलिस ए सूरा, मजलिस ए सूरा पाकिस्तान। जैसे भारत की विधायिका का नाम है संसद, और तो उसी तरीके से पाकिस्तान की विधायिका का नाम है मजलिस ए सूरा पाकिस्तान, ठीक है। वहाँ की अपर हाउस, अपर हाउस जैसे भारत की अपर हाउस है राज्यसभा, तो वहाँ की अपर हाउस का क्या नाम है, आईवान ए बाला, ठीक है, आईवान ए बाला। और वहाँ की लोअर हाउस, जैसे भारत की लोअर हाउस है लोकसभा, तो वहाँ की लोअर हाउस का क्या नाम है, कौमी असेंबली, कौमी असेंबली, ठीक है, कौमी असेंबली। कौमी मतलब जनता, तो जनता की असेंबली है। भारत की भी जो लोकसभा है उसे जनता का सदन, प्रतिनिधि सदन, कई नामों से जानते हैं। तो उसी तरह लोअर हाउस को वहाँ की कौमी असेंबली के रूप में जानते हैं, ठीक। वहाँ एरिया वगैरह से मतलब नहीं है। पॉपुलेशन आप देख सकते हैं लगभग इतनी है, ठीक। और आगे बढ़ चलते हैं हम। जीडीपी वहाँ की देख लीजिए लगभग 1.060 ट्रिलियन है, जबकि भारत की जीडीपी लगभग ढाई ट्रिलियन है, ठीक है, ढाई ट्रिलियन से ज़्यादा ही है। तो वहाँ की जीडीपी लगभग एक ट्रिलियन मान सकते हैं आप, ठीक। रिलीजन देखें तो 96.4 परसेंट इस्लाम है, डेढ़ परसेंट लगभग हिंदू हैं और डेढ़ परसेंट ही क्रिश्चियन है वहाँ पर। और हिंदुओं के खिलाफ अत्याचार वहाँ पर आए दिन देखने को मिलते हैं। आगे चलें, देखिए यहाँ पर वहाँ की गवर्नमेंट फेडरल है, पार्लियामेंट्री है, पार्लियामेंट्री सिस्टम है, कॉन्स्टिट्यूशनल, नाम कॉन्स्टिट्यूशनल है लेकिन आज तक कभी संविधान फॉलो नहीं किया गया है। हमेशा मिलिट्री कू होते रहे हैं, तख्ता पलट मिलिट्री के द्वारा किए जाते रहे हैं। रिपब्लिक मान सकते हैं रिपब्लिक है, ठीक है, फेडरल, पार्लियामेंट्री, कॉन्स्टिट्यूशनल, रिपब्लिक, ठीक है, ये है वहाँ की सरकार। जिसे हमारे प्रस्तावना में लिखा है कि हम भारत के लोग भारत को एक संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न समाजवादी पंथ निरपेक्ष लोकतंत्रात्मक गणराज्य, ठीक है, तो इसने भी अपने आप को रिपब्लिक घोषित किया है, कॉन्स्टिट्यूशनल घोषित किया है, पार्लियामेंट्री घोषित किया है और फेडरल, ठीक। वहाँ के प्रेसिडेंट कौन है इस समय? ममनून हुसैन और प्राइम मिनिस्टर इमरान खान बन चुके हैं, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। अब दक्षिण अफ्रीका चलें। दक्षिण अफ्रीका में राष्ट्रपति चुनाव हुआ, कब हुआ? देखिए ये दक्षिण अफ्रीका काफ़ी चर्चा में बना रहा, इसलिए बना रहा क्योंकि वहाँ के जो अभी पूर्व राष्ट्रपति थे, ठीक, जैकब जुमा, इन पर भ्रष्टाचार के आरोप लगे और इस भ्रष्टाचार के आरोप में भारत की एक फैमिली है जो इसने काफ़ी भूमिका निभाई, ठीक है। एक गुप्ता फैमिली है उत्तर प्रदेश से, वो वहाँ की राजनीति में बहुत ही ज़्यादा हस्तक्षेप, ये कहिए कि जैकब जुमा से उनके करीबी संबंध हैं, ठीक है। करीबी संबंध यहाँ तक है कि 2013 में उस गुप्ता फैमिली की परिवार में एक शादी थी, ठीक है। उस शादी में कुछ जो भारतीय उनके मेहमान थे, लगभग 230 सदस्य थे भारतीय मेहमान उनके, तो जेट एयरवेज का एक प्लेन लेके जाता है उन सदस्यों को, मेहमानों को, और वहाँ पर दक्षिण अफ्रीका के जो एयरफोर्स है उसके बेस का इस्तेमाल किया जाता है उस जेट एयर जेट एयरवेज को उतारने के लिए। अब आप सोचिए कि कितनी इनकी पहुंच हो सकती है। अगर कोई एक उद्यमी, ठीक है, किसी देश में, वो भी दूसरे देश का उद्यमी, वहाँ जा कर के अफ्रीकन एयरफोर्स के बेस का इस्तेमाल कर लेता है एक प्राइवेट जेट को उतारने के लिए तो आप समझ सकते हैं कि कितनी इनकी पहुँच है, कितना इंटरफेयर करते होंगे वहाँ की पॉलिटिक्स में, ठीक है? तो ये जो गुप्ता फैमिली की वजह से ही लगभग राष्ट्रपति जैकब जुमा को इस्तीफा देना पड़ा, ठीक है? और फिर वहाँ पर चुनाव हुआ। ये जैकब जुमा किस पार्टी से थे? अफ्रीकन नेशनल कांग्रेस, ठीक है? अफ्रीकन नेशनल कांग्रेस पार्टी से हैं और इन्होंने इस्तीफा दे दिया तो वहाँ पर फिर से चुनाव हुआ और चुनाव में निर्विरोध चुन लिए गए कौन? सिरिल रामफोसा, ठीक है, सिरिल रामफोसा, ये निर्विरोध चुन लिए गए। और जैकब जुमा के बारे में बताऊँ तो लगभग इन्होंने पाँच छः शादियाँ की, ठीक है, डाइवर्स होने के बाद तक पाँच छः शादियाँ करके इनके लगभग बीस बच्चे इस समय हैं, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। रसिया में राष्ट्रपति चुनाव। रसिया में आ, देखा होगा आपने 18 मार्च 2018 को राष्ट्रपति चुनाव के लिए चुनाव हुए, ठीक है, और इसमें फिर से व्लादिमीर पुतिन को ही स्वतंत्र उम्मीदवार के रूप में राष्ट्रपति चुनाव में शामिल कर लिया गया। वो फिर से लगभग 76.69 परसेंट इनको टोटल मत मिला और ये आज भी वहाँ के राष्ट्रपति बने हुए हैं, ठीक है। चलिए आगे चलें। सियरा लियोन में राष्ट्रपति चुनाव। यहाँ पर देखिए सियरा लियोन में भूतपूर्व सैन्य अधिकारी जूलियस माडा बाओ, ठीक है, जूलियस माडा बाओ, ये इन्हें सियरा लियोन के राष्ट्रपति का पदभार इन्होंने ग्रहण किया था, ठीक। आपको यहाँ पर इसको लोकेशन देखनी होगी, मोस्ट इंपॉर्टेंट है कि आप लोकेशन इसकी सियरा लियोन की देखें एटलस में। चलिए आगे चलें। मलेशिया के नए प्रधानमंत्री, मलेशिया में सबसे ज़्यादा उम्र के, ये अभी सीपीएफ जो 2018 का एग्ज़ाम हुआ उसमें ये सवाल आया हुआ था, ठीक है। तो मलेशिया के नए प्रधानमंत्री के रूप में 92 वर्षीय महाथिर मोहम्मद ने सातवें प्रधानमंत्री के रूप में शपथ ग्रहण किया और ये ज़्यादा वर्ष तक नहीं रहेंगे, अगले दो साल में इन्होंने कहा कि, और मैं बता दूं कि इन्होंने एक इनके करीबी जेल में बंद थे तो उन्होंने पहले उस, उनको छुड़ाया और कहा कि दो साल बाद मैं अपने पद से त्यागपत्र दूंगा और उन्हें प्रधानमंत्री बनाया जाएगा, ठीक है। और ये देखिए, विश्व में किसी भी निर्वाचित सरकार के प्रमुखों में सर्वाधिक उम्र दराज व्यक्ति हैं। 92 वर्ष में आज तक विश्व में कहीं भी कोई भी प्रधानमंत्री के रूप में नहीं है, ना ही राष्ट्रपति के रूप में है, ठीक है, क्योंकि यहाँ लिखा है निर्वाचित सरकार के प्रमुख के रूप में, तो कोई भी ना तो राष्ट्रपति ना तो प्रधानमंत्री 92 ईयर्स में आज विश्व में एग्जिस्ट करता है सिवाय महाथिर मोहम्मद के, ठीक है। चलिए आगे चलें। नेपाल में राष्ट्रपति चुनाव हुए नेपाल में, और पहली महिला राष्ट्रपति विद्या देवी भंडारी अपने दूसरे कार्यकाल के लिए भी पुनर्निर्वाचित हुई हैं। इससे पहले भी वो एक बार राष्ट्रपति रह चुकी हैं, फिर उन्हें चुन लिया गया है, ठीक है। चलिए जिम्बाब्वे में नए राष्ट्रपति का चुनाव, यहाँ पर जिम्बाब्वे भी काफ़ी चर्चा में रहा था, ठीक है। जब जिम्बाब्वे के तत्कालीन राष्ट्रपति रॉबर्ट मुगाबे ने त्यागपत्र दिया था, रॉबर्ट मुगाबे को हटाने के लिए चाइना भी वहाँ पर आ गया था इनडायरेक्टली, ठीक है। तो और फिर वहाँ पर एक समारोह में एमरसन नंगागवा, ये पहले उपराष्ट्रपति थे, फिर इनको राष्ट्रपति पद की शपथ दिलाई गई है, ठीक है। काफ़ी चर्चा में जिम्बाब्वे का इशू रहा है और तब से आप देख रहे होंगे तो एमरसन नंगागवा पहले उपराष्ट्रपति थे, अब इनको राष्ट्रपति बना दिया गया है, ठीक है। और देखिए एमरसन नंगागवा वही व्यक्ति थे जिन्हों जब राष्ट्रपति मुगाबे ने इनको हटा दिया था इनके पद से, ठीक है, मुगाबे ने, तो मुगाबे को फिर वहाँ की जनता ने एक तरीके से क्रांति ही कर दिया था। क्रांति करने के बाद फिर मुगाबे को हटना पड़ा और एमरसन नंगागवा को राष्ट्रपति बनाया गया, ठीक। यहाँ पर आप देख लीजिए थोड़ा सा कुछ दिया है सेना ने, यहाँ पर देखिए इस कार्रवाई के विरोध स्वरूप जब यहाँ पर फिर से कि मुगाबे ने जब उपराष्ट्रपति एमरसन नंगागवा को उनके पद से हटा दिया तो फिर इसके विरोध में जिम्बाब्वे की सेना ने 14 नवंबर 2017 को कू तख्ता पलट की कार्रवाई प्रारंभ कर दी, ठीक है, जिसे सेना ने कहा कि ये रक्तविहीन सुधार है, ठीक है, रक्तविहीन सुधार है। इससे पहले इंग्लैंड की क्रांति को ग्लोरियस रेवोल्यूशन या रक्तविहीन क्रांति कहते हैं, वैसे ही इसको सेना ने नाम दिया कि ये रक्तविहीन सुधार है, ठीक है। तो और फिर क्या किया सेना ने कहा कि ये हम तख्ता पलट नहीं कर रहे हैं, बल्कि वहाँ की जो शासन व्यवस्था है उसको हम बचाने की कोशिश कर रहे हैं, ठीक। और फिर क्या किया सेना ने वहाँ राष्ट्रपति भवन, रेडियो, टीवी केंद्र, जो प्रशासनिक भवन है, कार्यालय हैं, राष्ट्रीय प्रसारक जेडबीसी के मुख्यालय पर सेना ने कब्जा कर लिया पूरी तरीके से। फिर एमरसन नंगागवा को राष्ट्रपति बना दिया जाता है, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं, एक नज़र में जल्दी से राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय आपदाएं देख लेते हैं, कहाँ कहाँ विश्व में कौन कौन सी आपदाएं आई हैं, इनके बारे में एक नज़र देख लेते हैं। जापान में बाढ़, जापान में बाढ़ आई, अब इसमें कोई चीज़ इशू नहीं है, जापान की लोकेशन आपको पता होनी चाहिए, प्रशांत महासागर के, ठीक है, पश्चिमी तट पर जापान है, कई द्वीपों में बटा हुआ है, जिसमें मुख्य हैं होक्काइडो, होन्शू, शिकोकू, क्यूशू और ryukyu, ठीक है, ये पांच द्वीप इंपॉर्टेंट है और उसकी टोक्यो राजधानी है जो कि होन्शू द्वीप पर अवस्थित है, ठीक है। चलें आगे, पापुआ न्यूगिनी में भूकंप आया, तो भूकंप आया ठीक है, लेकिन इसकी लोकेशन हमें इम्पोर्टेंट है पापुआ न्यूगिनी की। और थोड़ा भूकंप के बारे में बात करें तो ये रिक्टर पैमाने पर मापा गया तो इसकी तीव्रता साढ़े सात से अधिक है और भूकंप में कई तरंगें पी एस एल निकलती हैं, लेकिन अब इतनी डिटेल में इसके बारे में बात नहीं कर सकते। लेकिन यहाँ पर याद रखिए कि पापुआ न्यूगिनी में भूकंप आया और ये क्यों आया था, यहाँ पर देखना है आपको कि ऑस्ट्रेलियन प्लेट और प्रशांत प्लेट के टकराव वाले जटिल क्षेत्र में स्थित होने के कारण यहाँ पर भूकंप और सुनामी आते रहते हैं, ठीक है। क्योंकि सुनामी आने का रीज़न है कि वो प्रशांत महासागर के करीब में है, मतलब महासागरीय क्षेत्र में है, इस वजह से यहाँ पर सुनामी वगैरह आते रहते हैं। प्लस जो एरिया आप अभी मैं आपको दिखा दूंगा पापुआ न्यूगिनी के बारे में, तो वो प्लेट टेक्टोनिक्स के क्षेत्र में आप देखेंगे तो वो है अभिसारी प्लेट किनारा, ठीक है, इस वजह से वहाँ पर और भी ये इशू होते रहते हैं। फिलीपींस में उष्णकटिबंधीय चक्रवात टेम्बिन, ठीक है, फिलीपींस में उष्णकटिबंधीय चक्रवात टेम्बिन। आपसे ये पूछा जाएगा कि टेम्बिन कहाँ पर आया हुआ था, तो आपको याद रखना है फिलीपींस में। उष्णकटिबंधीय चक्रवात, अब ये ज्योग्राफी का टॉपिक हो जाता है, यहाँ पर डिस्कस करना अच्छा नहीं होगा, तो हम अभी अकॉर्डिंग टू इसके ही हम डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो टेम्बिन कहाँ आया हुआ था? फिलीपींस में, ठीक। और टेम्बिन का चक्रवात का स्थानीय नाम क्या है? विंटा, ठीक है, विंटा इसका नाम था। और फिलीपींस कहाँ है आपको पता है, जापान के नीचे ही आपको ये फिलीपींस, जापान के नीचे ताइवान, उसके नीचे फिलीपींस मिल जाएगा। मेकुनु चक्रवात, मेकुनु चक्रवात कहाँ आया हुआ था? देखिए ये भी उष्णकटिबंधीय चक्रवात है, ठीक। और ये ओमान और यमन, कहने का मतलब ये इंडियन ओशियन में या अरब सागर में कह लीजिए, अरब सागर में ये चक्रवात आया हुआ था। और ये जो मेकुनु नाम दिया गया एक मालदीवियाई नाम है, मतलब मालदीव की सरकार ने या मालदीव ने इस चक्रवात को नाम दिया है। अभी मैं नाम देने की प्रक्रिया में बता देता हूँ आपको, ठीक है। तो मेकुनु कहाँ आया था? ये आया था यमन और ओमान में, ठीक। चलिए आगे चलते हैं अब। यहाँ देख सकते हैं सागर चक्रवात, सागर चक्रवात आया था, यहाँ देख सकते हैं सोमालिया के, सोमालिया तट पर उष्णकटिबंधीय चक्रवात सागर आया सोमालिया में, ठीक है। और अदन की खाड़ी के मुहाने पर भी सोमालिया, यमन, जिबूती, इथोपिया, जो हॉर्न ऑफ श्रृंग है, अफ्रीका के कई देशों को, चार देशों को लगभग हॉर्न ऑफ श्रृंग कहा जाता है, ठीक है। तो <coughs> सॉरी, वहीं पर ये सागर चक्रवात का प्रभाव रहा है, ठीक है। चलिए आगे देखिए माउंट फ्यूगो ज्वालामुखी, ये माउंट फ्यूगो कहाँ है? ग्वाटेमाला। ग्वाटेमाला कहाँ है? मध्य अमेरिका, ठीक है, मध्य अमेरिकी देश है एक ग्वाटेमाला, और वहीं पर माउंट फ्यूगो ज्वालामुखी का विस्फोट हुआ है। माउंट अगुंग ज्वालामुखी, ये माउंट अगुंग कहाँ पर है? ये है इंडोनेशिया के बाली द्वीप पर। इंडोनेशिया आपको पता है लगभग तेरह हज़ार द्वीप वहाँ पर हैं, तो वहीं में एक द्वीप है बाली द्वीप, ठीक। तो आपको अगर बाली द्वीप देखें तो जावा द्वीप के जस्ट बगल में ही आपको मिलेगा, ठीक है। तो वहीं पर माउंट अगुंग ज्वालामुखी का विस्फोट हुआ। उष्णकटिबंधीय चक्रवात हार्वे, ये कहाँ पर आया था? हार्वे जो है आया था अमेरिका में, ठीक है। ये अमेरिका के टेक्सास प्रांत के तट पर ये टकराता है हार्वे, और काफ़ी ज़्यादा विनाश भी ये करता है। आपको सिर्फ ये याद रखना है कि कौन सा चक्रवात कहाँ पर आया हुआ है, ठीक है। चलिए अब मैं आपको थोड़ी सी चीज़ें बता देता हूँ, कुछ लोकेशन वगैरह जो है मैं आपको दिखा दूँ। मुझे पता नहीं कि आप एटलस ओपन रखते हैं या नहीं रखते हैं, सो मैं आपको आज लोकेशन दिखा के चलता हूँ। ये देखिए आप वर्ल्ड का यहाँ पर पापुआ न्यू गिनी देख सकते हैं, यह है पापुआ न्यू गिनी। यहाँ पर टॉरेस स्ट्रेट आपको मिलेगी, ठीक है। और यहाँ पर कोरल रीफ, ये चीज़ें यहाँ पर, ठीक। तो और यहाँ यहीं पर कोरल सी है, कोरल सागर, ये है पापुआ न्यू गिनी। और इसको थोड़ा अच्छे में देखें तो ऐसे देख सकते हैं यहाँ पर।
ये है पापुआ न्यू गिनी। इसकी राजधानी कहाँ पर है? इसकी राजधानी है पोर्ट मोर्सबी, पोर्ट मोर्सबी है, ठीक। और और चीज़ें इंपॉर्टेंट नहीं है, आप छोड़ सकते हैं। ये है मध्य अमेरिका। मध्य अमेरिका कई बार से आ रहा है चर्चा में, और आप एटलस ओपन करते हैं या नहीं करते मुझे नहीं पता। सो देखिए ग्वाटेमाला, यहीं पर ज्वालामुखी का विस्फोट हुआ था। तो ये Guatemala, Belize, Honduras, El Salvador, Nicaragua, Costa Rica, Panama, ये आते हैं कंट्रीज़ किसमें? मध्य अमेरिका में आते हैं, ठीक है। Guatemala, Belize, El Salvador, Honduras, Nicaragua, Costa Rica, Panama. आप मेरे साथ एक बार राजधानी भी बोलो। ग्वाटेमाला की राजधानी ग्वाटेमाला सिटी, बेलीज की राजधानी नोम पेन, ठीक है, एल सल्वाडोर की राजधानी सैन सल्वाडोर, होंडुरास की राजधानी टेगुसिगल्पा, निकारागुआ की राजधानी मानागुआ, कोस्टारिका की राजधानी सैन जोस, पनामा की राजधानी पनामा सिटी। आप इस जो मैंने अभी बोला इसको बैक करके दो तीन बार आप सुन लीजिए, आपको ये पूरी तरीके से याद हो जाएगा। तो दोस्तों ये रहा आज का वीडियो। मुझे उम्मीद है कि चीज़ें आपको समझ में आई होंगी और आपको वीडियो पसंद आ रहे होंगे। अगर आपको पसंद आ रहे हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching, keep smiling.